Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. ixamBee में आपकी तैयारी जो है 50% फास्टर वे में होती है, क्योंकि हमारा कंटेंट क्रिस्प है। इससे आपका टाइम जो है 1/3 से होगा और वो आप यूटिलाइजेशन करेंगे रिवीजन के लिए, उसी से आपका सिलेक्शन होगा। तो अभी आप सबको तो ये न्यूज़ आपने देख लिया होगा कि SEBI Grade A का नोटिफिकेशन आ चुका है। इसका exam date, exact exam date मैंने आपको पहले ही बता दिया था, वो वीडियो में मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। और यहाँ पर वैकेंसी और ये सारी चीज़ें तो पहले ही पता थी, तो इसमें बिल्कुल नया कुछ नहीं है, बस एक चीज़ यहाँ पे नहीं है और वो जो बदलाव है, वो जो चेंज है सबसे बड़ा है अभी, लेकिन वो क्यों किया है ये अभी पता नहीं चल रहा है। तो चलो देखते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखो, 10 दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था, 22,000 लोगों ने देखा है। SEBI Grade A का date July end and August end clear cut बताया था। जुलाई एंड का मतलब होता है जुलाई का last Saturday, correct. August end का मतलब होता है अगस्त का लास्ट सैटरडे। तो ये जो डेट है 27 तारीख जुलाई की एंड 31 अगस्त, ये मैंने एग्जैक्ट बताया था। नाबार्ड का भी मैंने एग्जैक्ट बताया है, ये वीडियो आप जाके देख लीजिए। तो ये, और ये पहले बताने का पर्पज़ ये है कि आप पढ़ाई के लिए लग जाएं, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद आपको बहुत कम दिन मिलते हैं। पर्पज़ वही होता है, बाकी कोई पर्पज़ यहाँ पर नहीं होता। तो ये देखिए, ये तो सब आपने देख लिया होगा वैकेंसी कितनी है। अभी यहाँ ना एक स्टूडेंट ने मुझे पूछा था कि सर ये एसटी की वैकेंसी एक है तो ये तो रिजर्वेशन की पॉलिसी यहाँ पे लागू ही नहीं है। देखो ये होता है ना, रिजर्वेशन कोई भी कैटेगरी का हो, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन वाइज लागू होता है। तो ऑर्गेनाइजेशन में मान लीजिए 1000 सीट है तो ईडब्ल्यूएस को 100 होगी। हर नोटिफिकेशन के वो एलिजिबल अप्लीकेबल नहीं होता कि हर नोटिफिकेशन में रेशो मेंटेन करना, ऐसा होता नहीं है। कुछ कुछ नोटिफिकेशन में कुछ कैटेगरी की वैकेंसी ज़्यादा आती है, कुछ में कम आती है। तो ये मुझे 2-3 लोगों ने पूछा था, इसलिए मैंने यहाँ पे जवाब दिया। बाकी आप सारा ये देख सकते हैं। इस बार अच्छी खासी वैकेंसी जर्नलिस्ट कैटेगरी के लिए आई है, जर्नलिस्ट कैडर के लिए लीगल में थोड़ी कम है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छी वैकेंसी आई है, तो यहाँ पर आप अच्छे से ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा चांस है और ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छा है। मुझे बहुत अच्छा यहाँ पर फीडबैक मिला है जो लोगों ने IT का जॉब ज्वाइन किया। तो ये ऑफिशियल लैंग्वेज इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का आप देख सकते हैं। देखो सबसे बड़ा बदलाव मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है ये है 2022 का, ठीक है, ये 2022 का है। आप यहाँ पर देख लीजिए कि जो ये फेज़ 2 है, यहाँ पर जनरल स्ट्रीम का जो पेपर है वो यहाँ पर 40 मिनट्स का लिखा हुआ है, ठीक है। और IT का जो पेपर है वो 180 मिनट्स का है। तो आपको क्या याद रखना है, 40 मिनट्स एंड 180 मिनट्स, ये 2022 का है। अभी आते हैं 2024 का नोटिफिकेशन। ये है आपका 2024 का नोटिफिकेशन और यहाँ पर आप देख लीजिए फेज़ 2 में जनरल स्ट्रीम में 90 मिनट्स का पेपर है, करेक्ट। और आपका जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का 210 मिनट्स का पेपर है।
यानी कि जर्नलिस्ट में 40 से 90 हुआ है और आईटी में 180 से 210 मिनट्स हुआ है। अब इसका पर्पस क्या है, मुझे काफ़ी लोगों ने पूछा। तो यहाँ पर देखो, जैसे पहले थोड़ा सा अंदाज़ा था, मैंने उसके बारे में बताया भी था कि जैसे यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव लिखा है, क्लियर कट, क्लियर कट लिखा है, और यहाँ पे बाइफर्केशन भी किया उन्होंने कि ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव का बाइफर्केशन करके लिखा है कि ये 60 मिनट्स है और ये 60 मिनट्स है। वैसा यहाँ पर कुछ भी लिखा नहीं है, करेक्ट। तो यहाँ पर वैसा डरने की ज़रूरत नहीं हमें कि ये, अ, डिस्क्रिप्टिव हो जाएगा, क्योंकि ऐसा अगर होता तो वो अलग-अलग उसको बाइफर्केट करते। लेकिन अभी ऐसे हो सकता है कि भाई थोड़े डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि 40 मिनट यानी कि डबल 100% से ज़्यादा टाइम बढ़ाया, बढ़ाया है। अगर आप परसेंटेज वाइज देखेंगे तो ये देखो ये 125% हो गया, करेक्ट। 40 का डबल करके उससे भी 10 मिनट ज़्यादा है। और यहाँ पे आईटी में भी बढ़ाया है, पहले 180 था, अभी 210 किया। अभी इसका डिस्क्रिप्टिव का आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, अगर ऐसे होता तो वहाँ पे ऐसे करके वो बता देते, अभी ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं है। तो मुझे लगता है यहाँ पर न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं। आपको पता है न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो होता है उसको सॉल्व करने के लिए टाइम लग सकता है, तो यहाँ पे उसका वेटेज बढ़ सकता है या क्वेश्चन और डिफिकल्ट के आ सकते हैं, डिफिकल्ट टाइप के आ सकते हैं। क्योंकि, अ, RBI का भी अगर आप देखेंगे ना तो पेपर है वहाँ पे 30 क्वेश्चन के लिए 30 मिनट है सिर्फ, ठीक है, सिर्फ 30 मिनट का पेपर है। ईएसआई का भी 30 है और फाइनेंस का भी 30 है, और RBI के इसमें न्यूमेरिकल भी नहीं आते, लेकिन यहाँ पे उन्होंने 90 का लिखा है, तो इसलिए मुझे वो थोड़ा सा डाउट लगा। और ये सबसे बड़ा है, बाकी तो ये देखो आप तो, अ, कट ऑफ डेट क्या है, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है वो देख लेंगे, लेकिन ये डिफरेंस है बहुत कम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है और इसको एनालाइज करने का ट्राई किया है, तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है। अभी तो देखो, अभी तो इस पे फोकस कीजिए ना, अभी फे-, फेज़ वन पे फोकस कीजिए एज ऑफ नाउ, बाद में देख लेते हैं, कुछ हम क्लैरिफिकेशन मांग लेते हैं उनसे या कुछ ईमेल करके, तब तक आप टाइम वेस्ट मत कर लेना, अदरवाइज ऐसे जो थोड़ा सा अनसर्टेनिटी आती है ना, फिर बच्चे फिर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि सब लोगों का उनके माइंड पे कंट्रोल नहीं होता है, तो फिर वो डिस्टर्ब हो जाते हैं कि यार ये कैसे होगा और डिस्क्रिप्टिव आएगा तो मेरा कैसे होगा। वैसा तो यहाँ पे नहीं आएगा, ऐसे यहाँ से दिखता है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने क्लियर कट बाइफर्केशन करके दिया है लीगल स्ट्रीम में, ठीक है। बाकी ये इंटरव्यू का है, इंटरव्यू वैसे के वैसे रहेगा, यहाँ पे आपका जैसे इंटरव्यू रहता है वै-, वैसा है। यहाँ पर ये जो, अ, एक्सपीरियंस के जो मार्क्स है वो सिर्फ लीगल एंड इंजीनियरिंग, अ, इलेक्ट्रिकल जो है उसके लिए है, अदरवाइज बाकी स्ट्रीम का जैसे नॉर्मल इंटरव्यू होता है आपका वैसे है। तो जर्नलिस्ट के लिए कोई एक्सपीरियंस चाहिए ऐसा कोई कंडीशन यहाँ पर नहीं दिया है, ठीक है। बाकी, अ, अगर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो आप वेबसाइट से भी कर सकते हैं, नीचे मैं लिंक देता हूँ, और हमारा जो कोर्स है उसका जो स्टडी प्लान है उसका भी मैं लिंक कमेंट सेक्शन में देता हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके, अ, उसको पढ़ सकते हैं। तो अभी आपको इसके बारे में कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आंसर देने का ट्राई करता हूँ। और एक दो दिन में हम इसके बारे में वर्कशॉप करेंगे, अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो वहाँ पे हम उसका आंसर करेंगे। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.